आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ जादा Active हो जाते हैं और जैसे यह Active हो जाते हैं वो क्या करते हैं? वो Gene Pool में अपना Number जो है वो Increase करते रहते हैं और ऐसे Alleles जो हैं वो Nature में बहुत जादा Suitable होते हैं जिसके कारण से जो Frequency होता है यानि जो Gene में उनका Number होता है वो भी बहुत जादा High हो जाता है क्योंकि वो लोग Continuously Multiply करते रहते हैं और जैसे यह उसका Number High हो जाता है वो क्या करते हैं? वो Carry Forward होते हैं Generation After Generation और यहां पर क्या होता है? कि Genetic Drift यानि जो Changes होता है Small Changes Due to Genetic Mutation वो सारे भी Diminish हो जाते हैं क्योंकि इनका Activation Gene Pool में बहुत जादा होता है अगर इसका Example देखें तो वो हो जाता है Blood Group का Sorry, Blood Group नहीं इनका Example होता है Selection Against Homosigous Sickle Cell Aminemia Homosigous Sickle Cell Anemia जिसमें क्या होता है कि इन्डिवीजुल्स होते हैं वही कैरी करते हैं Sickle Cell Anemia को जो Properly दोनों Alleles में कैरी करते हैं लेकिन अगर एक Alleles में कैरी होता है तो वो क्या जोते हैं वो Suppress हो जाता है और वो Carrier हिसाब में रहने लगता है यही चीज़ है Balancing Selection जहां पर Carrier बनाके और और गनीजम को या फिर Alleles को Suppress कर दिया जाता है और उसको Balance Mode of Selection गिप किया जाता है ताकि वो अपना लाइब जो है वो आगे भी लीड कर पाए नेज्ट है Natural Selection जो की given हुआ था या पि जिस Scientist ने इसको दिया था उनका नाम था Darwin Darwin ने Natural Selection का कहा था कि जो Organisms Nature के Changes को सबसे ज़ादा Adapt कर पाएगा और साथ में जो Nature के Adaptability के साथ अपने आपको डाल पाएगा और उसी के साथ साथ Increase करेगा अपना Number तो उसका Living Chances जो है वो बहुत ज़ादा High हो जाता है और वही Nature में Fittest भी कहलाता है और जो Organism यही Adaptability के साथ अपना Number यानी Reproduction Rate इंक्रीज कर पाएगा वही Organisms Environment में सबसे ज़ादा Viable होंगे और उनका Number of Progeny भी इंक्रीज करेगा यही है Natural Selection जिसके Example में आता है COVID-19 COVID-19 जो है जो लोग इसको जेल नहीं पाए वो टाई हो गए और जो जेल पाए वो क्या कर गए? वो लिव कर गए और वो Naturally Selected हो गए Environment के साथ Next is Polymorphism Polymorphism एक ऐसा Character है या फिर ऐसा Criteria है जहां पे एक ही Progeny का यानि एक ही Species के बहुत साले क्या होते हैं? बहुत सारे Forms होते हैं More than one form और ऐसे Progeny को या फिर ऐसे Groups को क्या कहे जाते हैं? ऐसे Groups को कहे जाते हैं Polymorphism जो कि कहां दिखाई देता है? नी डड़िया वाले Group में जैसे नी ड़िया का अगर बात करें तो वहाँ पर Two Type of Forms रहते हैं एक है Polyp जो कि उसी Species का होता है और ये Attached to the Substratum या फिर Ground रहता है और दूसरा Form होता है जो होता है Medusa और ये क्या पर्क कर पाता है? तो ये Swim कर पाता है लेकिन ये दोनों सेम ही Group के या फिर सेम ही Species के बिलॉंग करते हैं लेकिन इनके जो Forms होते हैं या पिर जो Morphology होता है ये Different होता है तो ये हो गया हमारा Correct Answer इन तीनों के Definition में या फिर Correct Notes इन तीनों के हिजाब से Classics टुटल से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलूट करें डाउटनेट आप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर